मेटल होगा, उसका इनसॉल्युबल सॉल्ट होगा, मेटल मेटल इनसॉल्युबल सॉल्ट होगा रे, और उसका क्या होगा, एनायन होगा। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है दोस्तों? तो मेटल और मेटल इनसॉल्युबल सॉल्ट और जो उसका एनायन है ना, काम तो यहां भी वही होंगे। क्या? पहले पढ़ते हैं फोटो। फोटो में क्या ध्यान रखना है? फोटो में यह ध्यान रखना है कि मैंने अभी तक सभी को किसके लिए पढ़ा, कैथोड के लिए, तो इसको भी किसके लिए पढ़ूंगा, कैथोड के लिए पढ़ूंगा, ठीक है। लेकिन ये तुम्हारे लिए थोड़ा सा नया है। कैसे भाई देख, इसमें क्या होगा, जैसे सिंपल अगर मैं बात करूं, एजी मेटल है, एजीसीएल इसका इंसॉल्युबल सॉल्ट है, ठीक है, और एनायन कौन है, तो इसका सीएल नेगेटिव एनायन है। इस तरीके से तुम्हें पेपर में मिलेगा। लेकिन तुम्हें यहां सबसे ज्यादा दिक्कत आएगी ना, वो कैथोड और एनोड पहचानने में आएगी रे। मतलब कहने का क्या है, मतलब कहने का ये है कि अगर मैं सेल को ऐसे लिख दूं, या तो मैं ऐसे लिख दूं, ठीक है, या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, ठीक है ना, क्योंकि दोनों सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहे हैं। लेकिन ये जो है ये कौन है भैया, ये प्योर सॉलिड है, और ये कौन है, ये इसका इनसॉल्युबल सॉल्ट है, लेकिन है तो सॉलिड ही। और अगर मैं इसके रेस्पेक्ट में बात करूं तो ये कौन है, एनायन है। बात समझ में आ रही है? कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि यहां पे सबसे बड़ी दिक्कत ये होगी कि ये होगा इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने वाला, या ये होगा किस पे, कैथोड पे, किस पे रे, कैथोड पे। अब बहुत से क्या करेंगे, बहुत से तो रिएक्शन ये लगा के आ जाएंगे, एजी पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन खाएगा, एजी सॉलिड में जाएगा, तो नंबर भी नेगेटिव में ही जाएगा। किसमें जाएगा रे, नेगेटिव में। क्यों जाएगा? क्योंकि पता ही नहीं है कहां से सवाल आया है। तो अब इसके लिए फिर से जो ट्रिक मैंने बताई थी उसको याद कर, उस ट्रिक को थोड़ा याद कर, उस ट्रिक को थोड़ा याद कर। और अगर उस ट्रिक को थोड़ा याद करेगा, उस ट्रिक को थोड़ा याद करेगा ना, तो समझ में आएगा। क्या समझ में आएगा? अगर मैं कैथोड पे कभी भी कहानी पढ़ता हूं तो मैं कहता हूं रिएक्शन कहां जाएगी। अभी मैंने अब, अभी मैंने अगले अगले सेल में बताया, क्या बताया कि H positive electron खाता है, किसमें जाता है रे, किसमें जाता है, किसमें जाता है भैया, हाफ एच टू में जाता है। जाता है कि नहीं जाता है? यही तो कहानी पड़ी। इसका मतलब रिएक्शन कहां जा रही है, इलेक्ट्रोलाइट टू इलेक्ट्रोड जा रही है। अरे जा रही है कि नहीं जा रही भाई? ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि इसका मतलब यहां पे एजी तो इलेक्ट्रॉन खाने से रहा, सीएल इलेक्ट्रॉन खाएगा नहीं, क्योंकि मैंने बताया सीएल नेगेटिव पे तो खुद पे ही नेगेटिव चार्ज है, तो कहां से खाएगा? तो बचता कौन है इसके केस में? तो यहां पे जो अब की बार इलेक्ट्रॉन खाएगा वो AgCl solid होगा। जैसे ही इलेक्ट्रॉन खाएगा तो ये Ag solid और Cl नेगेटिव में जाएगा। तो मेटल इंसॉल्युबल सॉल्ट के केस में जो रिएक्शन होने वाली होगी वो ये होगी। ये क्या होगी रे? कैथोड पर रिएक्शन होगी। और अगर मैं फोटो की बात करूं, अगर मैं फोटो की बात करूं तो फोटो क्या है रे? अगर मैं फोटो की बात करूं तो फोटो क्या है? सिंपल एक डब्बा होगा, उस डब्बे में मैं कैथोड पे पढ़ रहा हूं तो कहीं से भी इलेक्ट्रॉन आ रहे होंगे। इसमें अब की बार क्या होगा? एजी की तो रॉड होगी, लेकिन लेकिन सॉल्युबल सॉल्ट किसका होगा? AgCl का होगा। बात समझ में आ रही है? तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन होगा कैथोड पे अब की बार? AgCl सॉलिड। डब्बे में कौन होगा? Cl नेगेटिव, जो कि इलेक्ट्रॉन खाएगा नहीं। बात समझ में आ रही है भाई? नहीं आ रही? बात समझ में आ रही है? नहीं आ रही? फोटो पेपर में कोई नहीं पूछेगा, सेल रिप्रेजेंटेशन पूछेगा या ई नॉट सेल की वैल्यू पूछेगा। अब बात आती है किस पे? अगला पॉइंट क्या बचता है? रिप्रेजेंटेशन रे। रिप्रेजेंटेशन कैथोड पे कहां से कहां? Electrolyte to electrode, electrolyte to electrode. कैसे रिएक्शन चली? रिएक्शन देख ले भैया, AgCl ने इलेक्ट्रॉन खाए, Ag किसमें गई? Ag प्लस Cl नेगेटिव में गई। अब इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे लिखेगा? इलेक्ट्रोलाइट टू इलेक्ट्रोड। यहां पे कहानी जो चल रही थी, सिंपल सी बात यह है कि यहां पे इलेक्ट्रॉन खा कौन रहा है? AgCl। तो इसका मतलब इलेक्ट्रोलाइट कौन है यहां पे? AgCl। बात समझ में आ रही ना? इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब क्योंकि ये तो सॉलिड फॉर्म में था, तो बस अब इसके रिप्रेजेंटेशन में ये ध्यान रखना है, इलेक्ट्रोलाइट तो यही काम करेगा ना Cl नेगेटिव, तो कैसे होगा? सिंपल Cl नेगेटिव AgCl, और कहां जा रही है रिएक्शन? Ag पे। तो ये क्या होगी भैया? इसकी सेल रिप्रेजेंटेशन होगी। बोलो ये बात समझ में आई है नहीं आई? ये किसके लिए पढ़ी मैंने? ये सिंपल और सिंपल किसके लिए पढ़ी? कैथोड कंपार्टमेंट के लिए पढ़ी। इसी का उल्टा कर दे तो क्या हो जाएगी भाई? इलेक्ट्रोड है ये जी, इसका इंसॉल्युबल सॉल्ट AgCl। बेशक इसको फेज को हटा के तू, क्योंकि दोनों एग्जिस्ट कर, लेकिन ये प्योर फॉर्म का है, इसलिए मैं थोड़ा सा फेज रिप्रेजेंटेशन करना चाहता हूं। और ये किसकी हो जाएगी रे? ये एनोड की हो जाएगी भैया। बात समझ में आई है नहीं आई भाई? अगर यहां तक बात समझ में आई है तो सिंपल मैंने आपको तीन हाफ सेल पढ़ाए, metal metal ion half cell पढ़ाया, दूसरा मैंने आपको गैस आयन हाफ सेल पढ़ाया, और तीसरा मैंने मेटल मेटल इनसॉल्युबल सॉल्ट और उसके एनायन की मैंने चर्चा करी है, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कहीं से पेपर में सवाल दिखेगा तो ये वीवीआई सवाल, अगर हाई लेवल का बढ़िया पेपर में सवाल पूछेगा तो इसकी सेल रिप्रेजेंटेशन या इसकी नर्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर सवाल बहुत ज्यादा आता है। अभी मैं जब इसका नर्स्ट की एप्लीकेशन पढ़ाऊंगा तो उसमें एक पॉइंट होता है केएसपी कैलकुलेट करना, सॉल्युबल प्रोडक्ट कैलकुलेट करना, तब भी मैं वहां ऐसे सॉल्टों की चर्चा करूंगा, ठीक है ना। बात समझ में आई भाई? तो यहां पे मेरे तीन सॉल्ट खत्म, तीन हाफ सेल खत्म हो जाते हैं।